नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 4 दिसंबर शाम 7 बजे राजस्थान की खास खबरें। राजस्थान में भाजपा ने बहुमत के लिए जरूरी जादुई आंकड़े से भी ज्यादा सीटों पर जीत हासिल की है। इस जीत के पीछे बड़े स्टार प्रचारकों ने धुआंधार रैली, सभाएं और रोड शो कर वोटर्स को अपने पक्ष में करने के लिए जान झोंक दी थी। बीजेपी की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कांग्रेस के स्टार प्रचारक राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने सबसे ज्यादा सभाएं की। राजस्थान में भी कांग्रेस फ्री योजनाओं और महंगाई राहत शिविर के जरिए सरकार रिपीट करने का प्रयास कर रही थी। ऐसे माहौल में मोदी ने प्रचार में जी जान झोंक दी। मोदी ने भाजपा के पक्ष में माहौल बनाने के लिए दो रोड शो सहित चौदह सभाओं से चौदह जिलों को कवर किया। इन जिलों की 104 सीटों को देखा जाए तो भाजपा ने छियासठ सीटों पर जीत हासिल की। मोदी की परफॉर्मेंस का प्रतिशत तिरसठ पॉइंट चार छह रहा। राहुल गांधी को राजस्थान से काफी उम्मीदें थी। उन्होंने अपनी बारह सभाओं से ग्यारह जिलों में कांग्रेस की हवा बनाने का प्रयास किया। इन जिलों की साठ सीटों में से कांग्रेस को तेईस पर जीत मिली। राहुल गांधी की परफॉर्मेंस अड़तीस पॉइंट तीन तीन प्रतिशत रही। फरलो लेकर जेल से बाहर आया राम रहीम दो हफ्ते बाद फिर एक्टिव हो गया है। बागपत आश्रम यूपी से डेरा प्रमुख ने हरियाणा सीएम मनोहर लाल द्वारा नशे के खिलाफ मुहिम शुरू कर दी है। इस मुहिम के जरिए राम रहीम सूबे के तेरह जिलों के लोगों को नशे के खिलाफ जागरूक करेगा। आश्रम की ओर से डेरा प्रमुख के कार्यक्रम का शेड्यूल बनाकर जारी किया गया है। हालांकि तीन दिसंबर से इसकी शुरुआत हो चुकी है, जो नौ दिसंबर तक जारी रहेगी। इस बार हरियाणा सरकार की ओर से रोहतक की सुनारिया जेल में बंद डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख गुरमीत राम रहीम को फिर से इक्कीस दिन की फरलो की मंजूरी दी गई है। अलग अलग मामलों में सजायाफ्ता मुजरिम राम रहीम को तीस महीने में आठवीं बार पैरोल मिली है। कल राम रहीम वर्चुअल रूप से कुरुक्षेत्र और भिवानी जिले के लोगों को संबोधित करेंगे। इसके बाद छह दिसंबर को पानीपत और फतेहाबाद, सात दिसंबर को अंबाला, महेंद्रगढ़, आठ दिसंबर को फरीदाबाद, हिसार और नौ दिसंबर को टोहाना, करनाल, डबवाली शामिल है। चुनाव से पहले पुराने टिकट बदलने और नए प्रत्याशियों को उतारने पर जोर था। दोनों दलों ने नए चेहरे उतारे, लेकिन उनमें बीजेपी बाजी मार गई। दोनों प्रमुख दलों के बयासी फ्रेशर्स को टिकट दिए। कांग्रेस ने तिरालीस फ्रेशर्स को टिकट दिए, उनमें से सिर्फ दस ही जीत पाए। कांग्रेस के फ्रेशर्स की जीत का प्रतिशत तेईस प्रतिशत रहा। वहीं बीजेपी ने उनचालीस फ्रेशर्स को टिकट दिए और उनमें से अठारह ने जीत दर्ज की। फ्रेशर्स की छियालीस प्रतिशत जीत के कारण ही बीजेपी कांग्रेस से आगे निकलने में सफल रही। प्रदेश में दो सौ सीटों पर कुल बयासी फ्रेशर्स खड़े किए गए। बयासी में से चौपन नए चेहरे हार गए। कुल नए चेहरों की जीत चौंतीस प्रतिशत रहा। इसके अलावा शिव से निर्दलीय रविंद्र भाटी, बयाना से रितु बनावत, भीलवाड़ा से अशोक कोठारी जैसे चेहरे निर्दलीय पहली बार खड़े हुए और जीत हासिल की।
पंजाब के लुधियाना में थाना डिवीजन नंबर पाँच की पुलिस ने फिरोजपुर रोड पर पार्क प्लाजा होटल में चल रही एग्जीबिशन पर रेड की। एग्जीबिशन मालिक द्वारा जाली कपड़ों पर ब्रांडेड कंपनियों के टैग लगाकर बेचने का आरोप लग रहा था। पुलिस ने लाजपत नगर के हरमिंदर सिंह की शिकायत पर आरोपी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। इस काले कारोबार का कनेक्शन बेंगलोर से सामने आया है। पुलिस अब बेंगलोर से रेड करने और माल सप्लाई करने वाले मास्टरमाइंड को पकड़ेगी। सूत्रों के मुताबिक अभी तक कई शहरों में आरोपी जाली माल बेच चुका है, लेकिन पुलिस ने आधिकारिक रूप से अभी पुष्टि नहीं की। पुलिस रिकॉर्ड खंगालने में जुट गई है। आरोपी कैल्विन क्लेन, टॉमी हिलफिगर सहित अन्य ब्रांड्स का नाम लेकर एग्जीबिशन लगाकर लोगों को बेवकूफ बना रहा था। देश भर के किसी भी स्कूल से निकट भविष्य में किसी भी बच्चे का गलत या फर्जी टीसी जारी नहीं हो सकेगी। केंद्र सरकार unified district information system for education यानी यूडाइस पोर्टल अपग्रेड कर रही है। स्कूलों के विद्यार्थियों को आधार की तर्ज पर ही परमानेंट एजुकेशन नंबर यानी पैन जारी होगा। स्कूल में शिक्षा पूरी होने या अन्य स्कूल में एडमिशन के लिए आवश्यकता पड़ने पर पैन नंबर से ही टीसी जारी होगी। शिक्षा विभाग ने 2023-24 से यूडाइस पर इस नई व्यवस्था को लागू करवाने का काम शुरू कर दिया है। पंजाब में जलंधर सिटी के सबसे पॉश इलाके एजीआई फ्लैट्स के एम ब्लॉक में एक कारोबारी पांचवीं मंजिल से नीचे गिर गया। मृतक की पहचान रितेश कौली निवासी जलंधर हाइट्स ब्लॉक एम के रूप में हुई है। फिलहाल पुलिस ने शव को मोर्चरी में रखवाया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्लियर होगा कि घटना के वक्त मृतक नशे में था या नहीं। पुलिस सभी तथ्यों पर जांच कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार परिवार पहले शिवाजी पार्क के पास स्थित घर में रहता था। करीब 15 से 20 दिन पहले ही वहां से जलंधर हाइट्स में शिफ्ट हुआ था। थाना सदर के एसएचओ भरत मसीह ने बताया कि मृतक की पत्नी सुरुचि के बयान दर्ज किए गए हैं। मृतक रितेश प्रॉपर्टी डीलर और टेंट हाउस का काम करता था। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। कार्तिक शुक्ल पक्ष देव प्रबोधिनी एकादशी से विवाह जैसे मांगलिक कार्य प्रारंभ हो गए हैं। इस साल दिसंबर माह के अंत तक केवल 10 दिन तक विवाह मुहूर्त बाकी हैं। इन 10 दिनों में हजारों जोड़े दाम्पत्य सूत्र में बंधेंगे। आगामी वर्ष 2024 में इस वर्ष की अपेक्षा 4 दिन विवाह मुहूर्त कम रहेंगे। खास बात यह है कि जो लोग गर्मी के मौसम में विवाह करने की सोच रहे हैं उन्हें यह मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि मई और जून में एक भी दिन विवाह मुहूर्त नहीं रहेंगे। इसकी वजह इन दोनों माह में शुक्र ग्रह का अस्त होना है। इसके उदित होने के बाद जुलाई में ही मुहूर्त शुरू होंगे। ऐसी स्थिति वर्ष 2000 में बनी थी, तब भी मई और जून में विवाह मुहूर्त नहीं थे। वर्ष 2023 में इक्यासी दिन विवाह मुहूर्त थे, जबकि आगामी नए साल में 70 दिन ही विवाह मुहूर्त रहेंगे। इस कारण बाजार में बूम है।
प्रदेश का भूगोल बदलकर इतिहास रचने का कांग्रेस का मकसद सफल नहीं हो पाया। सरकार ने 17 नए जिलों का गठन किया, जिसमें 50 विधानसभा सीट शामिल हैं, लेकिन इनमें से केवल 18 सीट पर ही जीत हासिल कर पाई। भाजपा ने 30 सीट जीतकर कांग्रेस की उम्मीद को धराशायी कर दिया। इसमें 8 जिलों में क्लीन स्वीप किया, यानी यहां किसी भी सीट पर कांग्रेस का खाता नहीं खुला। दूदू और सलूम्बर जिले बनाए, इनमें केवल एक एक सीट ही शामिल की गई, लेकिन कांग्रेस दोनों ही जगह हार गई, जबकि दूदू जिले के गठन को लेकर मुख्यमंत्री तक को लंबी मशक्कत करनी पड़ी थी। उधर निर्दलीय प्रत्याशियों के खाते में 2 सीट गई। नवगठित जिले शाहपुरा, सलूम्बर, दूदू, डीग, कोटपुतली, बहरोड, फलौदी, ब्यावर, केकड़ी में सभी 17 सीट भाजपा ने जीती है, जबकि कांग्रेस केवल गंगापुर सिटी में ही दोनों सीट जीत सकी है। पंजाब के अमृतसर की थाना रामदास पुलिस ने 3 दिन पहले गांव नंगल सोहल में रास्ते को लेकर झगड़े की पुरानी रंजिश को लेकर घर के बाहर खड़े मां बेटे पर हमला कर महिला को मौत के घाट उतारने के मामले में 10 युवकों के खिलाफ केस दर्ज किया है। आरोपियों की पहचान कमलजीत, गागू, लवप्रीत, इंदर, लखविंदर, अर्जुन, लाडा व 3 अज्ञात युवकों के रूप में हुई है। मृतक महिला की पहचान प्यारी के रूप में हुई है। पुलिस को दी शिकायत में राजू निवासी नंगल सोहल ने बताया कि अपने काम से वापस घर आ रहा था कि घर के बाहर लोग एकत्रित थे। जब उसने पास जाकर देखा तो उसकी माता नीचे गिरी हुई थी। जख्मी मां को जब अस्पताल में दाखिल करवाया तो वहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। पुलिस आरोपियों की तलाश कर रही है। प्रदेश के अड़सठ हजार स्कूलों में पाठ्य पुस्तकों की सार संभाल करने वाले लाइब्रेरियन के महज 4111 पद स्वीकृत हैं, उसमें भी 50% पद खाली पड़े हैं। दरअसल शिक्षा विभाग ने बच्चों को पासबुक की बजाय पुस्तकों से पढ़ाने के लिए पुस्तकालयों की किताबों का अधिक उपयोग करने पर जोर दे रहा है, लेकिन इन किताबों का रख रखाव और बच्चों से पुस्तकें लेने देने का काम करने वाले लाइब्रेरियन स्कूलों में पूरे नहीं हैं। गंभीर बात तो यह है कि प्रदेश के अड़सठ हजार स्कूलों में सेकंड ग्रेड व थर्ड ग्रेड पुस्तकालय अध्यक्षों के केवल 4111 पद ही स्वीकृत हैं। इसमें भी 1871 पद रिक्त पड़े हैं। लाइब्रेरियन सेकंड ग्रेड की बात करें तो 1113 में से 776 पद खाली पड़े हैं, जबकि तृतीय श्रेणी के उनतीस सौ अठानवे में से एक हजार पचानवे पद रिक्त हैं। ऐसे में स्कूलों में लाइब्रेरियन की भूमिका शिक्षकों को सौंपी गई है।